UP के Bahraich में भेड़ियों का आतंक चरम पर है। महज डेढ़ महीने में भेड़ियों ने एक महिला समेत दस बच्चों की जान ले ली है। सरकारी अमला मिशन भेड़िया पकड़ो पर जुटा हुआ है, लेकिन अब भी कई आदमखोर भेड़िए आज़ाद घूम रहे हैं। भेड़िए इंसानों पर अब तक 60 से अधिक हमले कर चुके हैं। पहले इन भेड़ियों को ज़िंदा पकड़ने की कोशिश थी, लेकिन आदमखोर हो चुके भेड़ियों को अब देखते ही गोली मारने का हुक्म जारी हो चुका है। गांव वाले तो हथियारों के साथ गश्त कर ही रहे हैं, वन विभाग से लेकर ड्रोन कैमरे तक भेड़ियों की तलाश में हैं। जमीनी रिपोर्ट लेकर आई हैं हमारी संवाददाता श्वेता भट्टाचार्य।
इस वक्त हम मौजूद हैं Bahraich के पचदेवरी ग्राम पंचायत के राम दहिनपुरवा गांव। इस गांव में हमारी मौजूदगी इसलिए है क्योंकि दहशत फैलाने वाला भेड़िया कल उसने फिर शिकार किया। इस बार आदमखोर भेड़िए ने इंसानी बच्चे को अपना निशाना नहीं बनाया, बल्कि तीन बकरियों के ऊपर अटैक किया है और जिसके बकरियों के ऊपर यह अटैक हुआ है उस अम्मा ने उस भेड़िए को देखा भी है। शोर मचाने के बाद भेड़िया भाग गया। एक बकरी के बताई जा रही है मौत हो गई है, दो बकरियां जिंदा हैं और डॉक्टर उसका इलाज कर रहे हैं। राम दहिनपुरवा के लोग जो है इस वक्त दहशत में हैं। मेरे पीछे आप कई बच्चे आप देख रहे हैं, लोग भी मौजूद हैं और यही वो गांव जहां बकरियों के ऊपर अटैक हुआ है। अम्मा जो मौजूद है उनसे जानेंगे क्योंकि बताया जा रहा है कि तीन साढ़े तीन बजे का वक्त था जब भेड़िया आया और उसने बकरियों के ऊपर अटैक किया। तीन बजे के लगभग का वक्त था?
तो वो तीन बजे खा लो।
तीन बजे था।
हम्म, तीन बजे।
आप बताइए, इसी इसी घर में रहती हैं आप?
हम ना मैं तीन तीन जने रहन।
हाँ।
तो हम तकलीफ पर चले गए, छत पर पहुड़े।
हाँ।
और छत पर से नहीं जब हुआ चिल्लान बकरिया चिल्लान तब हम दौड़त हियन।
बकरी कहाँ पर थी अम्मा, बता पाएंगी, दिखा
घर में। चलो बताओ, चलो बकरिया दे।
चलिए, यहाँ बताया जा रहा है बकरी उस वक्त अंदर मौजूद थी। अम्मा कह रही है कि वो छत पर थी। बकरियों की जब आवाज आई तो अम्मा दौड़कर नीचे आई देखने के लिए। ये देखिए, यहाँ पर ये जो आप बांस नुमा देख पा रहे हैं दरवाजा, ये लगा हुआ था और इसके ऊपर जो स्पेस है यहाँ से बताया जा रहा है कि भेड़िया अंदर गया था। अम्मा उसके बाद क्या हुआ था?
ये दे, ये है पर यहाँ पटक गई है।
ये खून लगा हुआ।
हाँ, ये दे, हाँ, इधर खून लाग है।
धरी रहा है, ये पर, ये पर
देखो खून लाग है। हम ये धर के मार दी से बकरिया कहीं।
ये देखो, ये
ये ये यहाँ पे दो बकरियां बंद थी।
या कुत्ती रहे
तो वह ऐसे
ऐसी रहे ऐसी हाँ।
वो दे हुआ रहा।
हाँ वो हुआ हाँ हाँ।
ये इस खूंटे में जो आप खूंटा देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक बकरी बंद थी और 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 ये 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 भाई साहब, अच्छा, और ये यहाँ पर भी दो बकरियाँ मौजूद थी। मैं अपने वीजे से कहूँगी कि जरा ये जगह दिखा पाए। यहाँ पर बकरियाँ बंद थी। आप ये कोठरी नुमा घर देख रहे हैं कि ये एक बकरियों को रात में यहाँ बंद कर दिया जाता है अम्मा, ताकि सुरक्षित रह सके।
हाँ हाँ बंद कर दिए बकरिया बंद कर दिए हम्म हाँ छत पर।
हाँ? हाँ, तो आपको आवाज आई, आप छत पे थी, हाँ, फिर आप दौड़ कर आई देखने के लिए।
हुआ पहुड़े गई।
आपने क्या देखा फिर?
हाँ तब देखे नहीं तेरे से निकल के भाग ऐसे।
हाँ।
तब हम डांटे तो लड़का बोले हम बोले तो रपटा हुआ है बड़े ज़ोर
तब लड़का बोले हैं भाग
हाँ।
से नहीं सब जने। तब कहा देखो जानवर आएगा इसी लड़का देवर से अपने कहा।
हाँ,
हाँ तब वो दौड़े हैं सब।
तो यहाँ से आपने देखा उसको भागते हुए भेड़िया इधर से भेड़िया कहाँ भागा?
हाँ हाँ यह तिर से यह तिर से देखे हाँ ये भेड़िया वह तिर से भाग तब छपट गए तब तब फिर डांटा पड़ा तब फिर भागे तब कहे मैंने के
हाँ।
तब लड़का जागे है उठे।
देखो इसी तब जागे तब जागे लागे सब लड़का तब दौड़े हैं सब।
हाँ, यहाँ यहाँ आप इधर आइए, आप इधर आइए।
हाँ हाँ।
ये यहाँ आप लोग इस कमरे में सो रहे थे। अच्छा, ये देखिए यहाँ गांव का घर है। अब आप समझिए कि कितना मुश्किल इन लोगों के लिए होता होगा, क्योंकि ये आप कच्चा मकान देख रहे हैं और ये बांस का आप जो देख रहे हैं दरवाजा कुछ इस तरह से इसे बनाते हैं। क्या कहते हैं आप लोग इसे?
हाँ हाँ इसको टटरा कहते हैं।
टटरा कहते हैं।
हाँ टटरा कहते हैं।
ये टटरा लगा हुआ था जब आप सो रहे थे।
हाँ ये टट हाँ ये बच्चे सब लोग सोए।
बच्चे भी थे आपके? बच्चे भी थे, ये लोग थे, परिवार पूरा अंदर सो रहा था।
हाँ सब लोग अंदर सो रहे जैसे आवाज़ पाया तैसे मैं हम सब लोग जगा।
हम्म, हाँ,
और तुरंत जैसे जगा हम लोग और गया तो जैसे टटरा उधर देखा तो उधर जैसे जैसे गया और उधर देखा तो उसका खून चमक रहा था।
हम्म, हम्म,
तो हम कहने अरे तो भेड़िया मार दिया।
हाँ,
तब उसका देखा तो ये छगड़ी को देखा पहले तो उसके बाद हम कहना छगड़ी को तो मार ही दिया है, अब बकरे को देखो।
हम्म,
तो देखा तो बकरे को देखा तो उसको भी मार दिया और तीन तीन को नोच लिया।
हम्म, हम्म।
हम्म।
अम्मा, अम्मा की आवाज आप लोगों को सुनाई दी?
हाँ जैसे अम्मा का आवाज़ सुनाई दिया तभी तो मैं जगा।
हम्म, हम्म,
हाँ उसके बाद तुरंत मैं जग गया। हाँ तभी तो मैं हल्ला मचाया कि देखो बकरी मार दिया, भेड़िया ने मार दिया बकरी को। हाँ।
हाँ, उसके बाद क्या हुआ? सारे गांव के लोग जाग गए।
सारे गांव के आए अब तो, तो चारों तरफ से घेर लिया, बैटरी से लेके इधर उधर से सब उजेला लगा के देखते रहे और पता नहीं चला किधर भग गया।
हाँ, हम्म, आप भी यहीं के हैं? आप भी यहीं के हैं? आ, आपको भी रात में कुछ हंगामा सुनाई दिया? आप भी उठे थे?
हाँ सुनाई थी।
हाँ, तो क्या उसके बाद आप लोगों ने क्या किया?
इधर उधर देखा नहीं दिखा वो भाग गया।
नहीं दिखा, भाग गया। ये ये गांव के लोग हैं जिन्होंने अम्मा की जब आवाज सुनी, अम्मा ने हल्ला किया और अम्मा का कहना है भेड़िया यहीं से भागा था। कुछ पंजों के निशान जो है वो भी जो है दिख रहे हैं। ये आप देखेंगे तो यहाँ पंजों के निशान आपको नजर आएंगे जहां से होते हुए, ये देखिए यहाँ पे भी आपको पंजे के निशान नजर आ जाएंगे, जहां से होते हुए भेड़िया जो है वो आगे के रास्ते से भाग गया। प्रधान जी को फोन किया गया। प्रधान जी, आपको जब फोन आया आपने क्या किया?
पाँच बजे फ़ोन पंकज वीडियो रिकॉर्ड करके भेजिन और फ़ोन की तो फॉरेस्ट की टीम लेके तुरंत हम मौके पर पहुँचे।
हम्म हम्म
फिर फॉरेस्ट की टीम ड्रोन कैमरा वैमरा मंगाए रिक्शे कर रही इस साइड में गन्ने उन्ने के खेत में।
हम्म। वन विभाग की टीम लगी हुई है।
हाँ लगी हुई है।
आप लोग अनाउंसमेंट भी कर रहे हैं, लोगों को जागरूक भी कर रहे हैं।
हाँ हाँ अनाउंसमेंट भी कर रहे हैं।
हाँ। तो इस गांव में लाइटिंग वाइटिंग की व्यवस्था की गई है?
हाँ लाइट है इस गांव में पूरे गांव में हाँ लाइट है पूरे गांव में।
हाँ, कर दी गई है, क्योंकि रात के वक्त अंधेरा होता है, इसका भी।
खंभे में बल्ब बंधे हैं पहले से लाइट बंधी थी जहाँ जहाँ लाइट खराब हो गई थी फिर से बल्ब बंध गए हैं।
हाँ हाँ हाँ।
लाइट की तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन वो कभी इस गांव में हमला करता है फिर यहाँ से दस किलोमीटर दूर पर हमला करता है।
इसके पहले भी पचदेवरी ग्राम पंचायत में हमला हो चुका है।
हाँ चुड़ैपुरवा मजरा में एक महिला के ऊपर हमला किया था दांत वांत लगे थे उसके बच गई थी वो भी।
हम्म। अच्छा, वो महिला भी बच गई है।
बच गई।
तो अब अभी फिलहाल वन विभाग की टीम इसी गांव में घूम रही है।
हाँ इस समय तो इसी गांव में घूम रही है चार पकड़े भी जा चुके हैं और माननीय विधायक जी भी रात रात घूम रहे हैं।
हम्म। लेकिन कल की मीटिंग के बाद तो बोल दिया गया है कि देखते गोली मार देना है।
हाँ गोली गोली मारने का भी अधिकार है तो चिन्हित कर रहे हैं कौन सा है देख रहे हैं इधर
हम्म हम्म।
भी कंफर्म हो जाए कहाँ पे है।
आप लोग भी रात से जाग सो ही नहीं।
अठारह रात हो गई हम लोगों को जागते हुए।
ये पचदेवरी के ग्राम प्रधान हैं और इनको जब इंफॉर्मेशन मिली तो इस गांव में पहुंचे। वन विभाग की टीम को सूचना दी गई है। वन विभाग की गाड़ी इस वक्त हमने आपको दिखाई थी कि कैसे सरयू के दूसरी तरफ है और क्योंकि गांव के भीतर आने के लिए आपको ट्रैक्टर का सहारा लेना पड़ेगा और ट्रैक्टर से ही आप नदी पार करके गांव के भीतर आ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे वन विभाग की टीम इस वक्त भेड़िए को तलाश करने के लिए क्या कुछ कर रही है, ड्रोन का सहारा लिया जा रहा है या क्या स्ट्रैटेजी है वन विभाग की टीम की, क्योंकि नौ शूटर्स जो हैं वो भी बुलाए गए हैं, उनकी कहां-कहां डिप्लॉयमेंट की जा रही है, सभी पहलुओं को हम Times now Navbharat के अपने दर्शकों तक पहुंचाएं। लेकिन मेरे पीछे आप जो देख रहे हैं वो देखिए, मरी हुई बकरी जिस पर अटैक किया, एक बकरी जिसकी मौत हुई है और दो बकरियों का इलाज किया गया है। पशु चिकित्सक आए थे और उन्होंने दो बकरियों को इंजेक्शन दिया है। फिलहाल तो खतरे से बाहर बताई जा रही हैं ये दो बकरियां, लेकिन एक की मौत हुई है और इस बार मौत जरूर बकरी की हुई है, लेकिन गांव के लोग दहशत में हैं कि देखिए इस बकरी की जगह कोई बच्चा भी शिकार हो सकता था। गांव में बच्चे आप देखिए भारी तादाद में है। लोग यहाँ कह रहे हैं कि रात भर वो सोए नहीं है। अम्मा की आवाज के बाद जब ये लोग जागे हैं उसके बाद सोए नहीं है। आपको लाठी डंडे से लैस लोग नजर आ जाएंगे। ऐसे ही रात भर ये लोग पहरा देते रहे और ये अपने इलाके की सुरक्षा खुद कर रहे हैं। खुद अपने ऊपर इन्होंने जिम्मेदारी उठा ली, ली है कि अब अपने इलाके की सुरक्षा इन्हें खुद करनी है।